गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल virtuous में। मैं ध्रुव फॉर्मर SBI PO आप लोगों के लिए IBPS clerk pre से पहले एक इंपॉर्टेंट सेशन लेकर आया हूँ। कुछ आपकी सर्टेन क्वेरीज थी जो थ्रू कमेंट्स और व्हाट्सएप पे जो आपने मुझे मैसेजेस भेजे, उनको कंपाइल करते हुए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पे हम डिस्कस करते हैं। अब जैसे कि आपको पता है, तीन दिसंबर ऑलरेडी हो चुकी है, कल फोर्थ दिसंबर है और पाँच दिसंबर को बहुत सारे स्टूडेंट्स का एग्ज़ाम है। तो काफ़ी स्टूडेंट्स ने मुझसे कई चीज़ें पूछी, जैसे कि Previous year cut off sir क्या थी स्टेट वाइज, इस बार Safe Attempts क्या रहेगा, एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहेगी, और फाइनली कि सर एग्ज़ाम में क्या स्ट्रैटेजी हमारे लिए बेस्ट रहेगी जिससे कि हम अपना बेस्ट दे सकें। तो इन सारे तीन मेजर पॉइंट्स पे हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे Previous year कट ऑफ्स पे, देन हम बात करेंगे कि Safe Attempts के बारे में जो आप पूछ रहे थे उसके बारे में मेरा क्या ओपिनियन है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा, और फाइनली हम बात करेंगे how to approach the exam, exam को कैसे अप्रोच किया जाए। ठीक है, सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले Previous year कट ऑफ्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो एक सेपरेट वीडियो उस टाइम भी जब कट ऑफ रिलीज़ की थी 2019 में मैंने बना रखा है, वहाँ पर वो जाके देख सकते हैं, उसी का स्क्रीनशॉट आप लोगों के लिए लिया है। तो डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स की आप यहाँ पर कट ऑफ्स देख सकते हैं। जो इन जनरल जो रेंज रही थी कट ऑफ्स की वो रही थी around about 76 max to max देखने को मिली थी, और कम से कम जो कट ऑफ देखी गई थी मेजर स्टेट्स के अगर बारे में बात करें तो 53.75 तक थी। तो ये रेंज था आपका पिछले साल के कट ऑफ्स का। अब डिफरेंट कैटेगरीज के लिए भी जहाँ जहाँ मुझे मिली है आप चेक कर सकते हैं। आ, बाकी गोवा से आ, आ, बहुत ज़्यादा कम गई थी, सिर्फ 27 ही कट ऑफ गई थी, जो बहुत ज़्यादा लो था। ये एक एक्सेप्शन टाइप था, बाकी 76 से 53 की रेंज में था। और जो कुछ मेजर स्टेट्स हैं जैसे कि लेट्स से राजस्थान है 71.25, दिल्ली है 71.25, हरियाणा से काफ़ी ओबीसी की कट ऑफ 63 और जनरल की 68.5 थी। देन आपके अगर हम बात करें चंडीगढ़ से 71.25 थी, पंजाब से 66.25 थी, मध्य प्रदेश से 70 थी। तो ये इन जनरल रेंज था पिछले साल के कट ऑफ्स का। अब इन कट ऑफ्स के बारे में आप इसलिए जानना चाहते थे जिससे कि आपको एक आइडिया लग सके कि सर इस साल हमें कितना अटेम्प्ट करना चाहिए और क्या कट ऑफ्स इस बार रह सकती है। तो जल्दी से एक बार उसके बारे में भी देख लेते हैं। Safe Attempts, अब काफ़ी स्टूडेंट्स ने, काफ़ी लोगों ने मुझे कमेंट किया था कि आ, क्या सेफ़ अटेम्प्ट रहेगा सर इस बार पेपर के अंदर, कितना हमें माइंड के अंदर लेकर जाना चाहिए, कितना हमारा टारगेट रहना चाहिए कि इतने अटेम्प्ट्स हमारा करना बनता है, इतने मार्क्स का अटेम्प्ट या फिर इतनी कट ऑफ रह सकती है तो इतना अटेम्प्ट करना बनता है। अब सबसे पहले तो ये जो आपका एटीट्यूड है बिल्कुल गलत है अकॉर्डिंग टू मी। हमेशा मैं वहाँ पर कमेंट्स में भी मैंने रिप्लाई किया है और हमेशा मैं ये बात आप लोगों से कहता हूँ कि जब भी आप कोई पेपर देने जाओ ना तो पहले से ये टारगेट लेके मत चलो कि ये सेफ़ अटेम्प्ट है, ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ रह सकती है। देखो, जब तक पेपर नहीं होता तब तक ये सारी बातें सिर्फ स्पेकुलेशंस होती है, और कभी भी स्पेकुलेशन में अपना टाइम और एनर्जी वेस्ट मत करो, और स्पेशली स्पेकुलेशन पे अपनी स्ट्रैटेजी बना के मत चलो, क्योंकि वो most of the time fail ही होगी। तो आपको ये नहीं करना है, आपको क्या टारगेट करना है कि यार मैं अपना कितना बेस्ट कर सकता हूँ, जितना भी है वो सारा का सारा मैं पेपर में दूंगा, ठीक है। ये नहीं सोचना कि ठीक है मैंने 75 अटेम्प्ट कर लिए काफ़ी है, 85 कर लिए काफ़ी है। अरे अटेम्प्ट तो चाहे आप 100 कर ले, मैं तो चाहता हूँ आप सारे अटेम्प्ट करें अच्छे से, पर यार नेगेटिव मार्किंग भी तो है, सही अटेम्प्ट करना भी तो एक बात है। तो आप अपना 100% दीजिए, ये मत सोचिए कि ये अच्छा अटेम्प्ट है, ये ख़राब अटेम्प्ट है, इतना कर लिया तो ये। हाँ, एक चीज़ मैं ज़रूर कहता हूँ कि जितना भी आप अटेम्प्ट करें एक्यूरेसी के साथ किया करो। एक्यूरेसी बहुत इंपॉर्टेंट रहती है बैंक और इंश्योरेंस एग्जाम्स में, तो एक्यूरेसी पे स्पेशल फोकस रखा करो। अब रही बात अगर हम कट ऑफ्स की बात भी करें तो यार पिछले साल आपके टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज इस साल से काफ़ी ज़्यादा थी। अब ये आप सभी को पता है, मैंने एक सेपरेट वीडियो भी आप लोगों के लिए इसके रिगार्डिंग डाल रखा है कि अभी जो करंट आपकी नंबर ऑफ वैकेंसीज है वो ऑब्वियसली बढ़ेगी और बढ़ के 8000 तक तो पहुंचेगी पहुंचेगी, मे बी एट मैक्सिमम और ज़्यादा बढ़ जाए तो 8000 तक तो वैकेंसीज आपको देखने को मिलेगी ही मिलेगी। अब लास्ट ईयर क्या था, इनिशियल वैकेंसीज ही 12000 थी, बाद में फाइनल अलॉटमेंट में उन्होंने राउंड अबाउट साढ़े छः हज़ार छः हज़ार वैकेंसीज और ऐड की थी, तो साढ़े अठारह हज़ार लगभग टोटल वैकेंसीज थी। अब उसके कारण उसके कंपैरेटिवली इस साल तो वैकेंसीज कम ही रहेगी, तो जो कट ऑफ्स है पिछले साल से अगर सेम पेपर आता है, क्योंकि पेपर नहीं पता है ना, सबसे इंपॉर्टेंट बात ये, पेपर का लेवल क्या है, कितने लोग अपेयर होंगे, ये सारी बातें नहीं पता है। पर अगर सारी कंडीशन हम सेम मान ले कि उतने ही बच्चे अपेयर होने वाले हैं, पेपर का लेवल भी वही रहेगा, तो ऑब्वियस सी बात है यार कुछ मार्क्स से कट ऑफ बढ़नी ही चाहिए लॉजिकली अगर हम जाएं। पर क्यों इन चीज़ों में हमें टाइम वेस्ट करना है, इन सारी चीज़ों में बिल्कुल हमें अपनी एनर्जी वेस्ट नहीं करनी है। बस आप अपना बेस्ट दीजिएगा। एक स्ट्रैटेजी जो आपने मॉक टेस्ट के थ्रू जो प्रिपेयर की है, बनाई है, जिससे आपको पता चल चुका है कि यार मुझे ये चीज़ें अटेम्प्ट करनी है, ये चीज़ें मुझे बाद में अटेम्प्ट करनी है, इतना इतना टाइम इतने इतने डिफरेंट टॉपिक्स को सेक्शन के अंदर ही देना है, ये सारी चीज़ें आपको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करनी है। और ये ध्यान रखना है कि यार माइंडसेट हमारा बहुत ही पॉजिटिव हो, बहुत ही कॉन्फिडेंट आप फील करें पेपर देने से पहले। अगर पहले ही बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ले लेंगे तो एफिशिएंसी बहुत कम रहेगी एग्जाम में और आपकी बेस्ट एबिलिटी के अकॉर्डिंग आप परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। तो बजाय कि फोकस इन सारी अननेसेसरी चीज़ों पर रहे, फोकस इन चीज़ पे रहना है कि आखिरी की ये दो दिन है, मुझे कोशिश करना है कि मेरा माइंड माइंड फ्रेम एक पॉजिटिव एक पॉजिटिव माइंड फ्रेम रहे मेरा पेपर देने से पहले। आ, आ, मैं कॉन्फिडेंट फील करूँ, मेरी जो स्ट्रैटेजीज़ है मैं सॉर्ट आउट करूँ अच्छे से कि ऐसे ऐसे मुझे पेपर अटेम्प्ट करना है, ये ये चीज़ें मुझे करनी है, वो ज़्यादा आप लोगों के लिए बेनिफिशियल रहेगी। तो इसी बारे में बात कर लेते हैं Exam Strategy. अब देखिए सारे सब्जेक्ट वाइज आपको डिटेल में तो मैं यहाँ नहीं बताऊंगा, आपको मैं एक जनरल एक एग्जांपल दे सकता हूँ, जैसे कि आप सभी को पता है रीजनिंग की आप लोगों की मैं क्लासेस लेता हूँ। तो अगर जब भी रीजनिंग की अगर बात की जाती है तो आप सभी को पता है थर्टी फाइव क्वेश्चंस रहते हैं, थर्टी फाइव मार्क्स का ही वेटेज रहता है और यहाँ पर आपको ट्वेंटी मिनट्स का टाइम दिया जाता है। अब मैंने अपने सभी स्टूडेंट से कहा है आपका टारगेट हमेशा thirty five out of thirty five का रहना चाहिए, क्योंकि टारगेट अगर थर्टी फाइव रखोगे तब जाके बत्तीस, तैंतीस, इकतीस नंबर ला पाओगे। तो कोशिश तो हमारी हमेशा यही है कि तीस से तो प्लस स्कोर करना ही करना है। इसके लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि यार आप क्वेश्चंस का सिलेक्शन कैसे करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि क्वेश्चन का सिलेक्शन कैसे करते हैं। अब इन जनरल जैसे रीजनिंग का मैंने आप लोगों के लिए एग्जांपल लिया है, तो रीजनिंग दो पार्ट्स में डिवाइडेड रहता है, एक तो मिसलिनियस टॉपिक्स रहते हैं और एक पजल्स एंड सिटिंग अरेंजमेंट रहते हैं। मैं हमेशा आप लोगों से बोलता हूँ कि मिसलिनियस जो टॉपिक्स के जो सवाल रहते हैं वो बहुत जल्दी आप आराम से सॉल्व कर लेते हो, तो कोशिश ये किया करो इनका वेटेज आप फटाफट फटाफट ढूंढ के जल्दी जल्दी कंप्लीट करो, जिससे कि शुरू के ही कुछ ही समय में, मतलब सात आठ मिनट के अंदर ही आपके मिसलिनियस टॉपिक्स के सारे क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाए। इससे आपको एक क्या मिलेगा, एक कॉन्फिडेंस मिलेगा आने वाले जितने भी क्वेश्चंस हैं उनके लिए, एक कॉन्फिडेंस बूस्ट रहेगा। और ये कॉन्फिडेंस बूस्ट बहुत इंपॉर्टेंट रहता है एग्जाम के अंदर, क्योंकि एग्जाम के अंदर ही अगर आप डीमोटिवेट हो जाते हैं, डिप्रेस हो जाते हैं, तो पूरा पेपर ख़राब हो जाता है। तो कोशिश ये करो कि इनिशियल जो सिलेक्शन ऑफ क्वेश्चंस हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वही सेलेक्ट कीजिए जो आपके स्ट्रॉन्ग टॉपिक्स है। मैंने एक जनरल आपको बताई है, मे बी आप लोगों की स्ट्रैटेजी थोड़ी अलग हो, पर इन जनरल ये स्ट्रैटेजी रहती थी और मैं खुद भी यही इंप्लीमेंट करता था कि मिसलिनियस टॉपिक्स को सात आठ मिनट का अगर टाइम दिया तो ये पूरा कंप्लीट कर दूंगा। उसके बाद मेरे पास बारह से तेरह मिनट्स रहेंगे पजल्स और सिटिंग अरेंजमेंट की, और इस पर फिर मेरा बाद में फोकस रहेगा कंप्लीट करने में। ठीक है, तो ये एक जनरल सा एग्जाम्पल मैंने आपको दिया है। उसी तरह से आप बाकी क्वांट्स और इंग्लिश सब्जेक्ट के लिए भी अपनी अकॉर्डिंगली स्ट्रैटेजी आई होप आपने बना ली है, नहीं बनाई है तो बना लीजिए फटाफट फटाफट। एक माइंड आपको एक प्लान तैयार करके लेकर जाना है अपने दिमाग में कि हाँ यार मुझे ऐसे ऐसे पेपर अटेम्प्ट करना है। अब जैसे मैंने रीजनिंग का बताया, वैसे अगर आप क्वांट की स्ट्रैटेजी चाहते हैं, डिटेल में चाहते हैं, तो सिंह सर ने एक सेपरेट वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर रखा है जो आप में से बहुत कम लोगों ने देखा है। तो आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करूंगा वो वीडियो जाके देखिएगा, how to attempt the quant section के नेम से है, कल ही सर ने अपलोड किया है, जाके ज़रूर देखिएगा। उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा, तो चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। इसके अलावा मैंने आप सभी लोगों से कहा था आज आज आप अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। आज हमारे सेशंस भी रहेंगे, फाइनल मॉक पेपर्स रहेगा क्वांट और रीजनिंग दोनों के लिए। टाइम आप सभी को पता है ऑलरेडी लाइव क्लासेस का, तो आज हमारे फाइनल मॉक पेपर डिस्कशन रहेगा। कल चार दिसंबर को कोई लाइव सेशन नहीं रहेगा, मैंने आपको पहले ही बताया था। चार जो दिसंबर है, फिफ्थ दिसंबर वाले स्टूडेंट्स के लिए, स्पेशली फिफ्थ दिसंबर वाले स्टूडेंट्स को ध्यान में रखते हुए चार दिसंबर अपने ऑफ रखेंगे। ऐसे नहीं, एक लाइव सेशन में ज़रूर रखूंगा जहां पर हम नॉर्मल मैं आप लोगों से इंटरेक्ट करूंगा। एक छोटा सा एक रिलैक्स्ड स्ट्रीम रखेंगे जहां पर आप लोगों से मैं बात करूंगा, बाकी आप लोगों के जो नॉर्मल क्वेरीज हों वो भी मैं जानने की कोशिश करूंगा। और बेसिकली आप लोगों को बेस्ट ऑफ लक बोलना चाहता हूं, देखना चाहता हूं कि आप सभी रिलैक्स्ड हैं, अच्छे माइंड फ्रेम में हैं, बस ये जानने की मेरी इच्छा रहेगी। तो कल चार दिसंबर को एक छोटा सा लाइव स्ट्रीम रहेगा, बाकी कोई लाइव क्लासेस नहीं रहेगी क्योंकि पेपर से एक दिन पहले पढ़ाई नहीं करनी है, रिलैक्स करना है, अपनी स्ट्रैटेजीज़ को एक बार फिर से रिवाइज़ करना है कि यार कैसे कैसे अटेम्प्ट करना है, बाकी कोई मॉक पेपर तो बिल्कुल भी नहीं देना है, ठीक है। तो इन कुछ चीज़ों का ध्यान रखिएगा, बाकी आपका पेपर बहुत बढ़िया जाएगा यार, मुझे पूरा विश्वास है। इतने समय से आपने इतनी अच्छे से मेहनत की है, जी जान लगाई है अपनी तरीके से, जो जो पॉइंट्स मैंने और सिंह सर ने आप लोगों के साथ शेयर किए हैं उनको अच्छे से इम्प्लीमेंट किया है, तो बिल्कुल पेपर अच्छा ही जाएगा और यही मान के आपको एग्ज़ाम हॉल में भी जाना है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, जाने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट, वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। जो नए यूज़र्स हैं please subscribe to our channel और नोटिफिकेशन बेल प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे जब भी कोई नया सेशन हम आपके लिए लेकर आएँ तो उसका डायरेक्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Now that's all for today's session. Have a great day.